हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपने अगले चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं, digestion एंड एब्जॉर्प्शन। इसके पहले आपने लिविंग वर्ल्ड पढ़ा था, जिसमें बेसिकली आपने इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ा था। अब यहाँ पे जो है हम पढ़ेंगे digestion एंड एब्जॉर्प्शन। ये बेसिकली आपके ह्यूमन फिजियोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर है। तो जो हमारे बॉडी के इंटरनल ऑर्गन होते हैं, उनके वर्किंग मैकेनिज्म पर वो काम कैसे करते हैं, उसके बारे में जो हम पढ़ते हैं वो फिजियोलॉजी कहलाता है। Study of the internal structure, study of study of the internal structure and functioning of internal organ is known as physiology. तो यहाँ पे फिजियोलॉजी का जो पहला चैप्टर है हमारा वो है digestion एंड एब्जॉर्प्शन। यहाँ पे बेसिकली हम ये पढ़ेंगे कि एनिमल बॉडी में, और बेसिकली जो आप पढ़ेंगे वो ह्यूमन बॉडी के बारे में पढ़ेंगे। तो ह्यूमन बॉडी में digestion कैसे होता है, फूड कैसे एब्जॉर्ब होता है, कैसे यूटिलाइज किया जाता है, ये सभी प्रोसेस जो है आप इस चैप्टर में पढ़ेंगे। उससे पहले आप कुछ बेसिक चीज़ें देख लीजिए, जैसे mode of nutrition. Mode of nutrition जो होता है वो दो तरह का होता है, एक है ऑटोट्रॉफिक और दूसरा होता है heterotrophic. Autotrophic mode of nutrition में जो है organism dependent organism prepare their own food. Autotrophs that means organism prepare their own food. तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना फूड जो है खुद ही सिंथेसाइज कर लेते हैं and does not depend on the other organism, और दूसरे ऑर्गेनिज्म पर डिपेंड नहीं करते हैं, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो है वो ऑटोट्रॉफ कहलाते हैं। दूसरे heterotroph, heterotroph are the organ that dependent on the other organ for their food. तो अपने फूड के लिए जो है किसी दूसरे ऑर्गन पर अगर डिपेंड करते हैं तो वो हेट्रोट्रॉपिक कैटेगरी में आते हैं। अब ऑटोट्रॉपिक कैटेगरी में ऑटोट्रॉफ्स दो तरह के होते हैं। एक पहला है आपका photo autotroph, photo autotroph and दूसरा है chemo autotroph. Photo that means light, यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म जो लाइट एनर्जी का यूटिलाइजेशन करते हैं। The organism which utilizes the light energy to prepare their own food is known as the photoautotroph. इसके लिए क्लोरोफिल पिगमेंट नेसेसरी होता है। तो ये बेसिकली जो ग्रीन प्लांट्स होते हैं आपके, उनमें क्लोरोफिल पिगमेंट पाया जाता है, तो वो फोटो ऑटोट्रॉफ की कैटेगरी में आते हैं। Chemo autotroph are the organism which which utilizes the chemical energy to prepare their own food is known as the chemoautotroph. कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो अपने फूड को सिंथेसाइज करने के लिए केमिकल एनर्जी का यूटिलाइजेशन करते हैं। जैसे कोई केमिकल रिएक्शन हो रहा होता है तो वहाँ से जो एनर्जी लिबरेट होती है तो वो उसका यूटिलाइजेशन करते हैं। तो इसमें आप जो है कई सारे नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया पढ़ते हैं, सल्फ़र बैक्टीरिया पढ़ते हैं, आयरन बैक्टीरिया है, तो ये आपके कीमो ऑटोट्रॉप की कैटेगरी में आते हैं। फेरस को फेरिक फेरिक में कन्वर्ट कर देते हैं, नाइट नाइट्रोजन को नाइट्राइट और नाइट्राइड में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इस तरह के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं बेसिकली इसमें बैक्टीरिया आते हैं तो वो आपके केमिकल एनर्जी का यूटिलाइजेशन करते हैं और उसी से अपने फूड की सिंथेसिस कर लेते हैं। तो ये कीमो ऑटोट्रॉप की कैटेगरी में आते हैं। और फोटो ऑटोट्रॉप यानी जो लाइट एनर्जी का यूटिलाइजेशन करेगा, तो बेसिकली ग्रीन प्लांट्स जितने भी हैं जिनमें भी क्लोरोफिल पिगमेंट पाया जाता है वो फोटो ऑटोट्रॉप की कैटेगरी में आते हैं। Next is heterotrophs. Heterotroph that is organ that depend on the other organ for their food. अब वो चाहे ऑटोट्रॉप पर डिपेंड करें या <clears throat> किसी दूसरे ऑर्गन पर डिपेंड करें। तो जैसे अगर ऑटोट्रॉप ऐसे ऑर्गन जो सिर्फ ऑटोट्रॉप पर डिपेंडेंट होते हैं तो वो हर्बीवोर्स कहलाते हैं, यानी ऐसे एनिमल्स जो सिर्फ प्लांट पर फीड करते हों तो वो हर्बीवोर कहलाते हैं। और उसके अलावा अगर कोई ऑर्गन है किसी दूसरे ऑर्गन पर या एनिमल के ऊपर डिपेंडेंट है या एनिमल प्लांट दोनों के ऊपर डिपेंडेंट है तो वो आपका कार्निवोर कैटेगरी में आता है। जो सभी तरह के ऑर्गन्स को खाता है तो वो ऑमनीवोर की कैटेगरी में आ जाते हैं, जो सब कुछ खाते हैं। तो जो सिर्फ एनिमल फ्लेश पर डिपेंडेंट होगा वो कार्निवोर, जो एनिमल फ्लेश के साथ साथ आपके ऑटोट्रॉप पर डिपेंडेंट होगा वो ऑमनीवोर्स की कैटेगरी में आ जाएगा। तो यहाँ पे हम देखेंगे कुछ बेसिक पॉइंट देखते हुए चलते हैं हम। सबसे पहले बात करते हैं animals. Animals are not able to synthesize their own food. Therefore, they depend on ready-made food for their nutritional requirement. तो एनिमल अपना फूड सिंथेसाइज नहीं कर सकता है तो वो बने बनाए भोजन के लिए या सिंथेसाइज फूड के लिए किसी दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट करेगा। In term nutrition refers to the sum total of the process related with the conversion of raw food stuff into the step of the body supply energy for the different metabolic activities. तो एनर्जी हमको चाहिए क्यों होती है? हमारे बॉडी के डिफरेंट मेटाबॉलिक एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए हमको एनर्जी चाहिए होती है, तो वो एनर्जी हमको फूड से मिलेगा और फूड के लिए हम जो है किसी दूसरे ऑर्गन पर डिपेंडेंट होते हैं।
बस इसको यहाँ ही तक रहने दीजिएगा। नेक्स्ट जो है हम देखते हैं डाइजेशन की डेफिनेशन क्या होती है। तो सबसे पहले बात करते हैं डाइजेशन की। Digestion, the process by which complex food is converted into simplest food with the help of the digestive enzyme. Basically hydrolytic nature के होते हैं, तो hydrolytic enzyme is the called the digestion. या ब्रेकडाउन ऑफ फूड या breakdown of complex food into simple and absorbable form is known as digestion. तो अगर हम अपने बॉडी के डाइजेस्टिव एंजाइम की मदद से किसी भी कॉम्प्लेक्स फूड को हम इतने छोटे पार्ट में ब्रेक कर दें कि वो हमारे बॉडी के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाए, breakdown of the complex food particle into simple and absorbable form. Absorbable बोलना ज़रूरी है क्योंकि यूजुअली आपने मेटाबॉलिज्म पढ़ा है। मेटाबॉलिज्म में दो तरह का रिएक्शन होता है, एक होता है एनाबॉलिज्म, दूसरा होता है कैटाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म में आपने पढ़ा है breakdown of complex food particle, breakdown of complex food particle into simple and simple form is known as catabolism. तो अगर आप एक कॉम्प्लेक्स पार्टिकल को जो है इसके सिंपलर फॉर्म में तोड़ दे रहे हैं तो भी कैटाबॉलिज्म कहलाएगा। कैटाबॉलिज्म और डाइजेशन में अंतर क्या है? यहाँ पे डाइजेशन में आप बोलते हैं breakdown of complex food particle into simple and absorbable form, मतलब ये यूनिट इतनी छोटी होनी चाहिए कि ये आपके बॉडी के द्वारा एब्जॉर्ब कर लिया जाए, तब आप इसको डाइजेशन बोलेंगे। Confirm with the help of digestive juice और hydrolytic enzymes. Hence process of digestion is a hydrolytic process, यानी ये वाटर की प्रेजेंस में इसका ब्रेकडाउन होता है। अब देखेंगे टाइप ऑफ डाइजेशन। डाइजेशन जो है वो दो तरह का होता है, एक है इंट्रासेलुलर और दूसरा है intercellular. Intra that means inside the cell, यानी जो बॉडी के सेल्स हैं अगर फूड का डाइजेशन इस सेल के अंदर हो रहा है, यानी फूड सब्सटेंस यहाँ पे आके इसका ब्रेकडाउन हो रहा है, यहाँ पे यूटिलाइज हो रहा है, तो ये कहलाएगा इंट्रासेलुलर। और दूसरा है इंटरसेलुलर। इंटर का मतलब होता है इन बिटवीन the sales, यानी जो सेल्स हैं इनके बाहर जो स्पेस है, कोई कैविटी हो, वहाँ पे अगर फूड का डाइजेशन हो रहा है तो वो इंटरसेलुलर कहलाता है। तो सबसे पहले देखेंगे intracellular. When the process of digestion occurs within the cell, In food vacuole. जो सेल्स होती हैं उनमें फूड वैक्यूल पाया जाता है। फूड वैक्यूल में कई तरह के हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स पाए जाते हैं जो फूड के डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो अगर फूड का डाइजेशन सेल के अंदर, फूड वैक्यूल के अंदर हो रहा है तो इस तरह का डाइजेशन जो होगा वो इंट्रासेलुलर कहलाएगा। For example this kind of digestion is present in the protozoa, Porifera यानी sponges, Coelenterata that means hydra and free living Platyhelminthes. कई सारे प्लेटी हेलमिन्थीज जो होते हैं वो फ्री लिविंग होते हैं। नेक्स्ट देखेंगे एक्स्ट्रा सेलुलर। एक्स्ट्रा सेलुलर या इसी को इंटरसेलुलर भी बोला जाता है। Extra that means outside the cell, inter that means in between the cells. तो सेल्स के बीच में जो होगा वो सेल के बाहर ही तो होगा, तो इसी को बोलते हैं extra cellular digestion. When the process of digestion occurs outside the cell, for example coelenterates, इसमें हाइड्रा आता है, and phylum Platyhelminthes to phylum Chordata. Platyhelminthes onward, Platyhelminthes है, एस्केहेलमिन्थीज है, एनिलिडा है, आर्थ्रोपोडा है, मोलस्का है, इकाइनोडर्मेटा है, then Chordata है। इन सभी ऑर्गेन में जो फूड का डाइजेशन होता है वो एक्स्ट्रा सेलुलर होता है। Next is digestive system of human beings. तो ह्यूमन बीइंग के डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में अगर हम आगे बात करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे digestion in vertebrates. Actually animal को जो है नॉन कॉर्डेटा और कॉर्डेटा में डिवाइड किया गया है। जो एनिमल्स हैं, एनिमल्स इनको दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया on the basis of presence और एब्सेंस ऑफ नोटोकॉर्ड। एक हार्ड स्ट्रक्चर होता है जो बॉडी के डॉर्सल रीजन की तरफ पाया जाता है बेसिकली। तो इसमें जो है नोटोकॉर्ड अगर नहीं पाया गया तो इसको बोलेंगे नॉन कॉर्डेटा, और अगर पाया गया तो उसको बोलते हैं कॉर्डेटा। तो नहीं पाया जाएगा तो नॉन कॉर्डेट। तो इसमें जो फाइलम आते हैं वो पॉरीफेरा है, सिलेंट्रेटा है, प्लेटी हेलमिन्थीज है, एस्के हेलमिन्थीज है, Annelida, Arthropoda and Mollusca, Echinodermata. ये आपके आठ फाइलम जो हैं वो नॉन कॉर्डेटा में आते हैं। Then आपका कॉर्डेटा स्टार्ट होता है, यानी जिनमें नोटोकॉर्ड पाया जाता है। तो इसमें भी नोटोकॉर्ड जो पाया जाएगा उसमें कुछ हायर एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनका नोटोकॉर्ड जो है उनके वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो जाता है, वर्टिब्रल कॉलम।
तो वो वर्टिब्रेट कहलाते हैं, और जिनका नहीं कन्वर्ट होता है वो इनवर्टिब्रेट कहलाते हैं। तो कॉर्डेटा ग्रुप के जो मेंबर हैं उनमें नोटोकॉर्ड, ऐसे ऑर्गन जिनमें नोटोकॉर्ड जो है वो रिप्लेस हो गया वर्टिब्रल कॉलम के द्वारा, नोटोकॉर्ड की जगह वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो गया नोटोकॉर्ड उनका, तो वो वर्टिब्रेट कहलाते हैं, और जिनका नहीं कन्वर्ट हुआ वो इनवर्टिब्रेट कहलाते हैं। तो हम वर्टिब्रेट की बात कर रहे हैं। तो वर्टिब्रेटा में आपका आता है Pisces, Amphibia, Reptilia, Aves and Mammalia. ये पांच क्लास आते हैं आपके। तो देखेंगे इनमें vertebrates, digestion in vertebrates occur in the digestive tract और the alimentary canal, and the various part involve in the digestion can be broadly grouped into two groups. तो जो ह्यूमन बीइंग में जो डाइजेशन होता है या फूड का जो डाइजेशन होता है वो उसमें जो डाइजेस्टिव सिस्टम आपका इन्वॉल्व होता है, तो उस डाइजेस्टिव सिस्टम में एक डाइजेस्टिव ट्रैक्ट होता है, उस डाइजेस्टिव ट्रैक्ट या उसी को एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। और दूसरा है डाइजेस्टिव ग्लैंड, या इसको बोलते हैं एसोसिएटेड डाइजेस्टिव ग्लैंड। उसी डाइजेस्टिव सिस्टम के साथ कुछ डाइजेस्टिव ग्लैंड्स जो है जुड़े हुए रहते हैं जो डाइजेशन में हेल्प करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे एलिमेंट्री कैनाल की, parts of the alimentary canal, फिर हम डाइजेस्टिव ग्लैंड्स की बात करेंगे इसी में। देखेंगे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट और alimentary canal. On the basis of embryonic origin, the alimentary canal of vertebrates can be divided into three part. यहाँ पे जो एलिमेंट्री कैनाल जो है डिवाइड किया गया है तीन पार्ट में वर्टिब्रेटा में। ये बेसिकली जो है दो पार्ट में डिवाइडेड होता है वर्टिब्रेटा में, और इनवर्टिब्रेटा में जो होता है, इनवर्टिब्रेट्स जो होते हैं उनमें एलिमेंट्री कैनाल तीन हिस्सों में डिवाइडेड होता है। जैसे एलिमेंट्री कैनाल जो है एक पाइप जैसा स्ट्रक्चर है जिसमें दो ओपनिंग होती है। Anterior most opening is known as the mouth and posterior most opening is known as the anus. इसमें दो ओपनिंग होती है, एक माउथ कहलाता है, दूसरा एनस कहलाता है। तो इस एलिमेंट्री कैनाल को वर्टिब्रेटा में दो हिस्सों में बांटा जाता है, जबकि इनवर्टिब्रेटा में तीन हिस्सों में बांटा जाता है। तो वर्टिब्रेटा में दो हिस्सों में बांटा जाएगा तो फर्स्ट रीजन कहलाएगा फोरगट और सेकंड रीजन कहलाएगा हाइंड गट। लेकिन इनवर्टिब्रेट अगर होगा तो उसमें तीन हिस्सों में बटा हुआ होगा। First region foregut, second one is the mid gut and last one is the hind gut. तीन हिस्सों में बटा होगा। तो सब देखेंगे फोरगट क्या होता है, या इसी को बोलते हैं स्टोमोडियम। स्टोमा का मतलब होता है माउथ, यानी जो हिस्सा जो है माउथ कंटेन करता है, जिस हिस्से में माउथ प्रेजेंट होता है वो स्टोमोडियम होता है। तो देखेंगे इसकी ओरिजिन एक्टोडर्मल है। अब ओरिजिन क्या होता है, इसको जो है जब आप क्लास करेंगे तो उस समय आपको क्लास में बताया जाएगा एक्टोडर्मल क्या होता है। अभी सिर्फ आप टर्म याद कर लीजिए। It includes buccal cavity और oral cavity, pharynx, oesophagus, stomach and small part of duodenum, यानी डिओडिनम का भी कुछ हिस्सा, स्मॉल इंटेस्टाइन का पार्ट होता है डिओडिनम, उसका भी कुछ हिस्सा जो है ये फोरगट में आएगा। दूसरा देखेंगे मिडगट, या इसी को बोलते हैं मेजोडियम, बायोलॉजिकल टर्म होता है। ये इंडोडर्मल ओरिजिन का होता है। इट इंक्लूड्स ओरिजिन तीन बेसिस पे, ectodermal, endodermal and mesodermal. It includes small intestine and large intestine, and third one is the hind gut or proctodeum. Ectodermal origin, it includes the anal canal and anus. Part of the alimentary canal and its histology. Histo का मतलब होता है tissue, logy that means to study, यानी स्टडी ऑफ टिश्यू। तो डाइजेस्टिव सिस्टम के टिश्यू का अध्ययन जो आप करते हैं वो प्रोसेस जो है, कहीं भी कोई भी टिश्यू जो है उसकी अगर आप स्टडी करते हैं तो हिस्टोलॉजी कहलाता है। यहाँ एलिमेंट्री कैनाल की हिस्टोलॉजी आप पढ़ेंगे तो एलिमेंट्री कैनाल में किस तरह के सेल्स पाई जाती हैं, उनका क्या फंक्शन होता है, वो आप यहाँ पे इसकी हिस्टोलॉजी में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं माउथ की।